जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 8.4 का क्वेश्चन फाइव का पार्ट वन। इसमें हमें बोला है नीचे के नित्य समूह को जिसमें पदावली व्याख्यात करी गई है उनको वो लघु कोण है, उन नित्य समूह को साबित करो। यानी कि हमें एल एच एस बराबर प्रूव करना है आर एच एस। ठीक है, तो पहला सम करते हैं। इसमें हमें दिया है cosec theta minus cot theta bracket और इस पे है स्क्वायर बराबर one minus cos theta upon one plus cos theta. तो यहाँ पर हम पहले लेंगे L H S. L H S बराबर है cosec theta minus cot theta का वर्ग। अब कॉसेक थीटा को हम लिख सकते हैं one upon sine theta minus cot theta को हम लिख सकते हैं cos theta upon sine theta, इस पे डाल देंगे वर्ग। ठीक है, उसके बाद <clears throat> यहाँ पर हम करेंगे, देखिए यहाँ पे छेद एक जैसा है तो हम एक बारी छेद ले लेंगे साइन थीटा। ठीक है, और ऊपर हो जाएगा वन माइनस कॉस थीटा का वर्ग। ओके, छेद एक जैसा था इसलिए एक बारी ले लिया और ऊपर एज it is. अब यहाँ पर हम दोनों टर्म्स को अलग अलग कर लेंगे, वन माइनस कॉस थीटा का वर्ग upon sine square theta. Okay, तो यहाँ पर देखिए वन माइनस कॉस थीटा को एज it is रखेंगे हम, वन माइनस कॉस थीटा। अब जो साइन स्क्वायर थीटा है उसको हम लिख सकते हैं one minus cos square theta, क्योंकि हमारा रूल होता है sine square theta plus cos square theta is equal to one. ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, हमें क्या चाहिए, साइन स्क्वायर थीटा की जगह हमने लिखा है वन माइनस, तो हम यहाँ लिख देंगे sine square theta is equal to one minus cos square theta. यदि कॉस स्क्वायर थीटा को हम उस तरफ शिफ्ट करेंगे तो माइनस का हो जाएगा, इसलिए हम साइन स्क्वायर थीटा की जगह लिख सकते हैं one minus cos square theta. Okay, और ये सम करने के लिए भी ज़रूरी है, इसलिए हमें ये सारे फार्मूले पता होने चाहिए। ठीक है, <clears throat> अब ऊपर वर्ग है तो हम जो ऊपर वर्ग है उसको हम अलग अलग लिख देंगे, वन माइनस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा, है ना, क्योंकि होल स्क्वायर है तो दोनों को हमने यहाँ पे अलग अलग लिख दिया। और नीचे देखिए ये सूत्र बन रहा है A square minus B square, तो ए स्क्वायर ए की जगह लिख देंगे वन, एक बारी माइनस में और एक बारी प्लस में, ठीक है, क्योंकि ए स्क्वायर यहाँ पे लिख के बताती हूँ मैं आपको, A square minus B square होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी। एक बारी आपको प्लस में लिख देना है, एक बारी आपको माइनस में लिख देना है। तो ये देखिए वन माइनस वाला और ये भी माइनस वाला, ये हो जाएगा हमारा कैंसिल। तो यहाँ पे क्या बचेगा, <clears throat> one minus cos theta upon one plus cos theta, ठीक है। तो ये हमारा बराबर आ गया आर एच एस के, तो हम यहाँ लिख देंगे एल एच एस बराबर आर एच एस, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगले क्वेश्चन में एल एच एस पे है cos A upon one plus sine A plus one plus sine A upon cos A बराबर टू सेक ए। तो हम यहाँ पर एल एच एस लेंगे। एल एच एस में क्या है हमारे पास, cos A upon one plus sine A plus one plus sine A upon cos A, okay. अब देखिए इसे सबसे पहले हम यहाँ से करेंगे तिरछी गुणा, तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए प्लस, ये देखिए दोनों एक जैसे हैं तो इसलिए वन प्लस साइन ए और इस पे आ जाएगा वर्ग, ये हो गई तिरछी गुणा। अब हम करेंगे छेदों की गुणा, तो छेदों में हो जाएगा cos A one plus sine A, okay. अब यहाँ पे हमें फार्मूले का यूज़ करना है। देखो ये यदि हम इसकी बात करते हैं वन प्लस साइन ए की होल स्क्वायर है, तो ये फार्मूला हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, okay. तो यहाँ पे हम लिखेंगे cos square A as it is, और यहाँ पर हम फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं ये वाला, तो ए की जगह लिख देंगे वन, यानी कि वन का वर्ग तो वन ही होता है, ठीक है। साइन ए हो जाएगा बी, तो ये हो जाएगा sine square, because A square plus B square plus two A B, तो ए क्या है वन और बी है हमारा साइन ए, ठीक है। फार्मूला लगा दिया यहाँ पर। अब नीचे हमें कुछ नहीं करना है, इसे हम एज इट इज़ रहने देंगे, one plus sine A, okay. ऊपर cos square A plus one plus sine square A plus, देखो ये टू ए बी था तो दो एक कम दो और साइन ए हो जाएगा अपॉन कॉस ए और ये हो गया हमारा वन प्लस साइन ए। ठीक है, अब इसे आगे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखो cos square A plus sine square A, ये हमारा सूत्र होता है cos square A plus sine square A is equal to होता है वन। तो हम इन दोनों की जगह लिख देंगे वन प्लस हमारे पास ये भी वन है, ये भी यहाँ लिख देंगे, और plus two sine A upon क्या हो जाएगा यहाँ पर cos A one plus sine A. ठीक है, तो एक और एक हो गया दो प्लस दो प्लस दो sine A upon cos A one plus sine A. ठीक है, अब यहाँ से हम दो कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, तो हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ हो जाएगा दो और क्योंकि देखो यहाँ भी दो है यहाँ भी दो है तो हम दो कॉमन ले रहे हैं तो यहाँ पे आ जाएगा one plus sine A upon cos A और one plus sine A. One plus sine A से वन प्लस साइन ए हो गया कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचा दो बटे कॉस ए। तो दो बटे कॉस ए को हम यहाँ लिख देते हैं, क्या लिख सकते हैं हम two sec A, two sec A, क्योंकि वन बटे कॉस, यहाँ पे मैं बताती हूँ आपको, वन बटे कॉस ए होता है सेक ए। ठीक है, तो यहाँ पे दो बटे कॉस है इसलिए हम इसको लिख देंगे दो सेक ए। तो ये हमारा प्रूव हो चुका है। तो अब हम यहाँ लिख सकते हैं एल एच एस बराबर आर एच एस। ये मेरे फार्मूले थे जो मैंने आपको बताए थे, इस सब में अप्लाई हुए हैं। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।